Hello friends, welcome to our YouTube channel LEKH Online Education. Today we are discussing about the first term exam syllabus of 10th class science subject. तो साइंस सब्जेक्ट में कौन-कौन से जो है चैप्टर अभी जो है फर्स्ट टर्म के अंदर जो है उनमें से आपके क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो उसमें सबसे पहला जो चैप्टर है आपका वो है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन वाला, रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण। तो केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के बारे में जो है फर्स्ट चैप्टर जो है आपका जो है वो सिलेबस के अंदर है। सेकंड चैप्टर जो है सिलेबस के अंदर है अम्ल क्षारक एवं लवण, एसिड बेस एंड सॉल्ट, जो सेकंड चैप्टर है। थर्ड चैप्टर जो है धातु एवं अधातु, मेटल एंड नॉन मेटल जो है आपके सिलेबस में डाला गया है फर्स्ट टर्म के एग्जाम के लिए। तो ये तो तीन चैप्टर हैं जो जो है आपके केमिस्ट्री पोर्शन से सिलेक्ट किए गए हैं। उसके बाद आपका जो बायोलॉजी पोर्शन है उसमें से अगले दो चैप्टर लिए गए हैं। तो उसमें जो है सिक्स चैप्टर जो है आपका जैव प्रक्रम, लाइफ प्रोसेसेस जिसको इंग्लिश में है, तो ये जैव प्रक्रम लाइफ प्रोसेसेस जो चैप्टर है आपका ये है। और उसके बाद जो है सेवन्थ चैप्टर जो है नियंत्रण एवं समन्वयन, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाला जो आपका चैप्टर है वो जो है सिलेबस के अंदर रखा गया है HP board of school education के साइंस पेपर के अंदर जो है टर्म वन के एग्ज़ाम के लिए। उसके बाद आपके जो है फिजिक्स वाले पोर्शन से दो चैप्टर डाले गए हैं इसके अंदर। चैप्टर ट्वेल्व कई बुक्स के अंदर जो है चैप्टर टेन करके भी इसको दिया गया है, लेकिन चैप्टर का नाम आपने याद रखना है विद्युत। तो चैप्टर ट्वेल्व जो है जो विद्युत वाला चैप्टर है जिसको इंग्लिश सिलेबस में जो है इलेक्ट्रिसिटी के नाम से दिया गया होगा, तो इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर जो है आपका जो है सिलेबस के अंदर रखा गया है। उसके बाद थर्टीन चैप्टर है आपका magnetic effect of electric electric current, विद्युत धारा के जो है चुंबकीय प्रभाव। तो ये जो थर्टीन चैप्टर है magnetic effect of electric current, तो ये जो है आपका सिलेबस के अंदर डाला गया है फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम के लिए। और उसके बाद फोर्टीन चैप्टर है ऊर्जा के स्रोत, सोर्सेज ऑफ एनर्जी। तो ये जो है एनवायरनमेंट वाले पोर्शन से उठाया गया है चैप्टर। और इसी हिसाब से आपके जो चैप्टर जो है बनते हैं वो टोटल जो है आठ चैप्टर जो है आपके सिलेबस के अंदर आते हैं। तीन चैप्टर जो है आपके केमिस्ट्री वाले पोर्शन से, first three, chapter one, chapter two, chapter three. दो चैप्टर आपके जो है बायोलॉजी वाले पोर्शन से, chapter six and chapter seven. और उसके बाद जो है आपके दो आ गए आपके जो है फिजिक्स वाले पोर्शन से, चैप्टर ट्वेल्व एंड चैप्टर थर्टीन। और उसके बाद एक चैप्टर आपका जो है सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ऊर्जा के स्रोत, वो जो है चैप्टर नंबर फोर्टीन जो है डाला गया है एनवायरनमेंट वाले पोर्शन से। तो इसके साथ आपके जो है टोटल बन जाते हैं आठ चैप्टर। ये आठ चैप्टर आपके अभी टर्म वन के एग्जाम में पूछे जाएँगे और बाकी के जो बचता है सिलेबस वो आपका टर्म टू, टू के एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाएगा। तो इस सिलेबस को आप जो है HP board of school education की वेबसाइट से भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो उसका जो है पहले मैं बता चुका हूँ किस तरीके से आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो। इसके साथ साथ आप अपने सभी सब्जेक्ट के, चाहे हिंदी का है, सोशल साइंस का है, इंग्लिश का है, मैथ्स का है, वो भी जो है HP board of school education की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हो। That's all in this video. Thank you.